Hello everyone, good morning to all of you and welcome to the Engineers Adda 24/7। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। सो, कैसे हो champs? Hello S M creation vlog, good morning सभी को। एक बार जल्दी से बता दो कि ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है, क्योंकि यहाँ से क्लियर है सब कुछ, तो एक बार आप कंफर्म करा दोगे सो that हम फिर स्टार्ट कर पाएंगे सेशन को अपने। <clears throat> बताइए guys. Hello Babita Kumari, good morning, good morning. So guys एक बार जल्दी से कनेक्ट हो जाओ सो that फिर हम स्टार्ट करेंगे अपना सेशन आज का। जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं एवरेज को, और जो कि थोड़ा बहुत क्वेश्चंस बचे हुए थे उसमें वो डिस्कस कर लेंगे आज, है ना। फिर कल से एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। Hello Anu Kumari, good morning. Babita, Roshni, Swagita, सभी को गुड मॉर्निंग गाइज। एक बार जल्दी से सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो सो that सभी लोग टाइम पे आ जाएं, है ना, क्योंकि क्लास स्टार्ट हो चुकी है। चलिए तो एक बार जल्दी से शेयर कर दो सेशन को। टाइमिंग मैं बता देता हूँ, वाईटी की जो मेरी है टाइमिंग यूट्यूब पर फ्री, जिसको आप अटेंड कर सकते हो डेली नौ बजे, नौ बजे सुबह सुबह, और फिर ग्यारह बजे होती है, है ना। ये दो क्लासेस आप यूट्यूब पर डेली क्लासेस यहाँ पे अटेंड कर सकते हो। अगर आपको पेड में पढ़ना है एप्लीकेशन पे तो आप तीन बजे आ सकते हो, थ्री पी एम, ठीक है। थ्री पी एम होती है आपकी पेड की क्लास, एप्लीकेशन पर जो क्लासेस होती हैं, ठीक है। चलिए, ये काम अभी तक आपने कर लिया होगा ऐप को डाउनलोड करने का। अगर नहीं किया है तो ऐप को डाउनलोड कर लो फटाफट, क्योंकि ऐप को डाउनलोड करने से ये सब फीचर्स जो देख रहे हो आप, ये सारे फीचर्स ऐप में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है engineers adda 247 के चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपको बेल आइकन दिखाई देगा, और बेल आइकन से आपको जैसे ही आप प्रेस करोगे बेल आइकन को, तो फिर जो भी नोटिफिकेशन, जो भी क्लासेस का नोटिफिकेशन है वो आपको टाइमली मिलता रहेगा सभी को, ठीक है। <clears throat> हाँ हाँ साहू आज से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, ठीक है। सो ये क्वेश्चन मैंने कल आपको होमवर्क में दिया था I think, है ना, याद है सबको? Find the average of the first twenty five multiples of five, है ना। इसको जल्दी से आंसर कर दो, इसको जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। <clears throat> ठीक है, ऑप्शन नंबर बी कह रहे हो आप 60, अनु, ठीक है, अनु 60 कह रहे हैं और बाकी लोग 65 कह रहे हैं, ए के पटेल, ओके ठीक है। ऑप्शन डी भी कह रहे हैं साउ, दैट इज 80। चलिए देखो आसान से क्वेश्चन है, find the average of the first 25 multiples of 5। तो पहले 25 मल्टीपल्स ढूंढने हैं आपको 5 के, उनका आपको एवरेज लेना है, ठीक है, उनका बस आपको एवरेज लेना है। तो पहले 5 के मल्टीपल क्या होंगे, अ, पहले 25 5 के मल्टीपल ढूंढने हैं। तो अगर मैं 5 कॉमन ले लूँ, क्योंकि 5 तो सभी में कॉमन होगा, और 1 से लेके 25 तक जाएगा, है ना, तो 1 2 3 इस तरीके से 25 तक जाएगा, ठीक है, इस तरीके से 25 से जाएगा। 5 तो कॉमन है ही है, तो 5 को तो साइड में लिख ही लेते हैं हम। सो 1 से 25 तक आपको अगर प्लस करना है तो n into n plus one होता है, है ना, डिवाइडेड बाई 2, तो n into n plus one divided by two, यहाँ से क्या आ जाएगा, सम निकल के आ जाएगा। एन की वैल्यू कितनी है, 25, 25 इंटू पच्चीस प्लस वन यानी कि 26 डिवाइडेड बाई 2, ठीक है, 26 डिवाइडेड बाई 2। इसको थोड़ा कैंसिल आउट कर सकते हैं कि थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो, ये कितना हो जाएगा 13 और तेरह पंजे पैंसठ, सिक्सटी फाइव इंटू पच्चीस, यहाँ से क्या आ गया आपका सम निकल के आ गया टोटल। लेकिन मेरे को सम नहीं पूछा है, मेरे से तो एवरेज पूछा है, कितने का, 25 का, डिवाइडेड बाई 25 और करना पड़ेगा आपको, कितना आ जाएगा 65, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है जी, क्लियर है सबको, ठीक है। अगर आपको सम निकालना है किसी भी नंबर्स का, एन नंबर्स का, तो क्या होता है, n into n plus one divided by two, है ना। एन क्या होगा कि टोटल नंबर कितने हैं, ठीक है। क्लियर सबको, समझ में आ गया सबको? गाइस देखो लाइक्स बहुत कम है, ओनली 9 लाइक्स दिख रहे हैं मेरे को अभी यहाँ पे, है ना, जो कि गलत बात है बहुत। 9 लाइक्स को एटलीस्ट 50 होना चाहिए यहाँ पे, और जो 15, uh, पीपल राइट now watching उसको शेयर करके आप 100 तक पहुँचा सकते हो, है ना। इतना काम आप कर दिया करो बिना कुछ कहे। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ये देखो आसान सा ही क्वेश्चन है कि आपको एवरेज डेली एक्सपेंडिचर जो है, uh, of a man in 1999, तो ईयर दे रखा है 1999, हुज स्पेंड इतने रुपए छिहत्तर हज़ार पाँच सौ पैंतीस रुपये in the first half year, और इतने रुपए वो लास्ट, जो लास्ट हाफ ईयर बचा उसमें, ठीक है।
तो daily expenditure of a man पूछा है आपसे, है ना। डेली एक्सपेंडिचर कितना आएगा ये आपसे पूछा है। अगर डेली निकालना होगा तो मेरे को पूरा साल का पता होना चाहिए पहले सम, है ना। साल का पता कहाँ से होगा, जो ये दे रखी है वैल्यूज आपको। <clears throat> ठीक है, कैसे करेंगे देखो। So what was the average daily expenditure आपको निकालना है, है ना। तो डेली एवरेज कितना होगा वो आपसे निकालना है ऑफ ए मैन इन 1999 में, 1999 में, यानी कि ये सन दिया हुआ है, ईयर दिया हुआ है। Whose who expand spend the seven six five three five, ये है फर्स्ट हाफ में तो ये खर्चा हुआ है, और नेक्स्ट हाफ में क्या हुआ है 88165, है ना, फिर ये खर्चा हुआ है। तो सबको प्लस कर लो, है ना, सबको प्लस कर लो। पाँच और पाँच दस, चार छः और तीन नौ और एक दस, पाँच और एक छः और एक सात, आठ और छः चौदह, और आठ और सात पंद्रह एक, पंद्रह और एक सोलह, ये आ जाएगा one one lakh sixty four thousand seven hundred. ठीक है, एक लाख चौंसठ हज़ार सात सौ रुपये आ गया। ये आपका टोटल सम आ गया यहाँ से। लेकिन आपको क्या निकालना था, एवरेज डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, तीन सौ पैंसठ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डेली इनकम निकालनी है, डेली एक्सपेंडिचर निकालना है आपको। इसको सिंप्लीफाई कर दो, कितना आ रहा है बस ये बता दो एक बार, कैंसिल करके एक बार डिवाइड करके बताना कितना आ रहा है, अप्रोक्सीमेट ही बता दो आप, अप्रोक्सीमेट बता दो कितना आ रहा है। 451.32, 451.2, अच्छा ये बहुत पास दे दिए नंबर, चार सौ पचास पॉइंट दो तीन और ये चार सौ पचास। तो आपको एग्जैक्ट निकालना पड़ेगा यहाँ गाइस, आपको यहाँ एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी पड़ेगी। आंसर बताइए कितना आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई करके थोड़ा, इसको सिंप्लीफाई करके कितना आ रहा है बताना एक बार। पाँच से कैंसिल आउट करा दो एक बार, है ना, थोड़ा सिंपल सिंपल हो जाएगा। उसके बाद डिवाइड कर लो, ठीक है, उसके बाद डिवाइड कर लो। ओके, ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं ए के पटेल, सही है सी, लिख दूं मैं आपका नाम, four fifty point two three, four fifty one, four fifty one point two three, यानी कि चार सौ इक्यावन पॉइंट टू थ्री। ठीक है, इसको डिवाइड ही करना पड़ेगा और कोई मतलब नहीं है, थोड़ा सिंप्लीफाई करके डिवाइड करना है बस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर कीजिए।
इसमें पूछा है average of the six number is eight, ठीक है, एवरेज जो है छः नंबर का वो कितना है, आठ है। What is the seventh number, seventh number कितना होगा आपको ये बताना है, so that average becomes the ten. Average कितना हो जाए, दस हो जाए। फिर आपको सातवां नंबर निकालना है, ठीक है, आपको सेवेंथ नंबर निकालना है। छः नंबर का आपको एवरेज दे रखा है, कितना है, आठ दिया हुआ है। What is the seventh number, seventh number आपको बताना है, so that average becomes the ten. ये तो आसान सा ही क्वेश्चन है, बता दो फटाफट, ये तो इजी क्वेश्चन है काफ़ी। Average of the six number दिया हुआ है कितना, आठ, सम यहाँ से पता चल जाएगा, आठ इंटू छः, ठीक है, अड़तालीस हो गया। प्लस सेवेंथ नंबर में क्या होगा जिससे कि एवरेज कितना हो जाए, टेन हो जाए, है ना, दस हो जाए। तो सेवेंथ नंबर मान लो एक्स हो गया, है ना, और दस सात, सात इंटू दस यानी कि सत्तर ये हो जाएगा। तो अड़तालीस माइनस कर दो इसमें से, कितना आ जाएगा, बाईस, ऑप्शन नंबर ए, है ना। क्लियर है सबको, बताओ। इजी था क्वेश्चन तो, मुश्किल तो नहीं था, है ना, ठीक है। चलो इसको बताओ, ये आपका है एवरेज वाला कि मंथली एवरेज इनकम जो है वो इतनी है। अच्छा, पूछा क्या है इसमें, पूछा क्या है, the average expenditure of a man for the first five months के लिए एक सौ बीस and then for the next seven month के लिए एक सौ तीस, his monthly average income बतानी है अगर ही सेव्स द दो सौ नब्बे रुपये इन दैट ईयर। अच्छा, मंथली एवरेज इनकम आपको बतानी है, ठीक है, मंथली एवरेज इनकम आपको बतानी है। पहले आप क्या करो ना, मंथली अगर निकालनी है तो आपको टोटल एवरेज इनकम पता चल जाएगी, मतलब इनकम पता चल जाएगी तो एवरेज तो निकाल सकते हो फिर आप, ठीक है, डिवाइड करके। तो सम पता करने की कोशिश करो पहले, ठीक है, सम पता करने की कोशिश कीजिए। पहले पाँच मंथ्स का आपको एवरेज एक्सपेंडिचर दिया हुआ है तो टोटल पता चल जाएगा यहाँ से आपको टोटल। पहले टोटल निकाल लो, फिर नेक्स्ट सेवन मंथ का दिया है वहाँ से निकाल लो, फिर ऐड करो, है ना, टोटल आपको एक्सपेंडिचर पता चल जाएगा। टोटल एक्सपेंडिचर पता चल गया तो फिर इनकम में से एक्सपेंडिचर को माइनस कर दो। <clears throat> बताइए आंसर, क्या आंसर है इसका होगा? किसी का आंसर आया? किसी का आंसर आया है option number C. Okay, option C बता रहे हो आप, है ना। देखो एवरेज एक्सपेंडिचर दे रखा है किसका, मैन का, for the first five months के लिए 120 है, तो यहाँ से टोटल पता चल जाएगा पहले, है ना। तो 120 इंटू पाँच, बारह पंजे साठ और एक जीरो सात में आ जाएगी, यानी कि 600 यहाँ से आ गया, ठीक है। 600 जब यहाँ से आ गया तो टोटल एक्सपेंडिचर जो है for the next seven months का वो कितना दिया हुआ है, 130 दिया हुआ है। तो यहाँ से भी, यहाँ से भी निकाल लेते हैं पहले सम टोटल, है ना। यहाँ से टोटल कितना आएगा, 130 इंटू नेक्स्ट सेवन मंथ दिया हुआ है, तो सात से मल्टीप्लाई कर दो, जीरो सात या इक्कीस, दो और सात एकम सात और दो नौ, तो नौ सौ दस यहाँ पे आ गया, ठीक है। टोटल एक्सपेंडिचर यहाँ से पता चल गया पाँच महीने का, सात महीने का यहाँ से पता चल गया, है ना। ये आपने निकाल लिया, तो दोनों को ऐड कर दो, फिर दोनों को ऐड कर दो तो टोटल एक्सपेंडिचर पता चल जाएगा, नौ और छः पंद्रह, तो पंद्रह सौ दस आपको टोटल यहाँ से पता चल गया, है ना। पंद्रह सौ दस आपको टोटल पता चल गया यहाँ से। आगे इसने कहा है कि his monthly average income आपको बतानी है, तो if the he saves the इतने रुपए इन that year, तो इतने रुपए वो सेव भी कर रहा है, है ना, इतने रुपए वो सेव भी कर रहा है, तो 1510 तो यहाँ से आ गए टोटल एक्सपेंडिचर, ठीक है, 1510 आपका यहाँ से आ गया total expenditure. If he saves the इतने रुपए इन that year, तो 290 रुपये वो सेव कर रहा है, तो 290 और कर लो, है ना, 290 और डाल दो इसमें, तो कितना हो जाएगा टोटल, 290 डालती 1800 बन जाएगा, ठीक है, 1800 आपका बन गया। और आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है मंथली एवरेज इनकम, तो एवरेज इनकम बतानी है वो भी मंथली, तो 12 से आपको डिवाइड भी करना पड़ेगा फिर इसको, है ना। तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो देखना कितना आया, बारह एकम बारह, बारह पंजे साठ, यानी कि डेढ़ सौ आ जाएगा, वन फिफ्टी, कितना आ जाएगा, डेढ़ सौ, वन फिफ्टी, है ना। हाँ वो तो स्वागत है, पता ही है आपको सबको कि इनकम जो होती है वो क्या होती है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, है ना, वो तो पता ही है आपको, ठीक है। Hello Pallav, good morning, good morning, good morning guys. चलिए आगे बढ़े, इसको बताइए। इसमें लिखा हुआ है द एवरेज सैलरी जो है ऑफ ए बीस worker in an office is उन्नीस सौ रुपये पर मंथ, ठीक है। The manager salary is added, अगर मैनेजर की सैलरी भी ऐड कर दी जाती है इसमें, सो एवरेज बिकम द दो हज़ार रुपये पर मंथ, ठीक है। और द मैनेजर्स एनुअल सैलरी आपको बतानी है इन लाख्स, लाख्स में कितनी हो जाएगी आपसे ये पूछा है। तो देखो इसमें एनुअल पूछा है, है ना, इसमें एनुअल पूछा है, तो पहले आप मंथली निकाल लो, उसमें बारह से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। पहले तो आप इसकी निकाल लो, एवरेज सैलरी दे रखी बीस वर्कर की, है ना। अगर बीस वर्कर की एवरेज दे रखी है आपको तो यहाँ से आपको टोटल पता चल जाएगा, है ना, चल जाएगा पता, वो टोटल निकाल लो पहले आप, ठीक है, वो टोटल पता कर लो, टोटल कैसे आएगा। देखो सम यहाँ से निकालना है पहले आपको, सम निकाल लेते हैं। तो बीस वर्कर है और उन्नीस सौ रुपये पर मंथ है, तो उन्नीस दूनी अड़तीस है ना, तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। एग्जाम में ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, कभी ये लिखना स्टार्ट कर दो, है ना, डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया करो। उन्नीस दूनी अड़तीस, थर्टी एट और तीन जीरो सात में, ठीक है। जितना शॉर्ट हो सके उतना शॉर्ट किया करो एग्जाम में, या फिर आप जब प्रैक्टिस कर रहे हो, मॉक टेस्ट दे रहे हो, है ना, जितना शॉर्ट हो सके, ठीक है। ये तो आ गया आपका average salary of the worker, ठीक है। If the manager salary add कर दी जाती है जिससे एवरेज बढ़ जाता है दो हज़ार रुपये पर मंथ, ठीक है। पहले बीस वर्कर थे, अभी हो गए इक्कीस, क्योंकि एक मैनेजर भी आ गया है, है ना, एक मैनेजर भी आ गया है, उसको भी ऐड कर देते हैं। लेकिन इक्कीस तो आ गया है, लेकिन अभी टोटल अगर हम यहाँ से निकालना चाहें तो कितना हो जाएगा, देखो टोटल हो गया इक्कीस इंटू एवरेज कितना हो गया बीस हज़ार, दो हज़ार रुपये पर मंथ बढ़ जाता है, है ना, दो हज़ार रुपये पर मंथ आपका बढ़ जाता है। तो कितना बढ़ गया यहाँ से इक्कीस पे अगर मैं बढ़ाना चाहूँगा तो इक्कीस दूनी बयालीस, एक दो तीन, बयालीस हज़ार ये हो जाएगा, है ना। तो मंथ एवरेज मैनेजर की यहाँ से सैलरी पता चल जाएगी, क्योंकि टोटल ये है और सम ये है। तो मैनेजर की सैलरी अगर मैं पता करूँ यहाँ से कितनी आ जाएगी, यहाँ से बयालीस हज़ार में से अड़तीस हज़ार को माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, चार हज़ार रुपये, है ना। ये मैनेजर की सैलरी हो जाएगी इसकी, ठीक है, ये कितनी आ जाएगी, मैनेजर की सैलरी आ गई। तो चार हज़ार रुपये मैनेजर की सैलरी है, लेकिन उसने पूछा क्या है, मैनेजर की सैलरी आपको एनुअल में बतानी है रुपीज़। ठीक है, आपको मैनेजर की सैलरी बतानी है एनुअल में, रुपीज़ में। तो अपने पास अभी तो चार हज़ार ये आई है, है ना। इसको जब आप बारह से मल्टीप्लाई करोगे तब जाके एनुअल बनेगी, यानी कि पर ईयर के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो एनुअल निकालना होगा तो चार हज़ार की मल्टीप्लाई करा दो आप बारह में, बारह चौक अड़तालीस हो जाएगा, फोर्टी एट और तीन जीरो सात में आ जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी सही है, क्लियर है। ये आपका मंथली आई थी यहाँ पे चार हज़ार, है ना। अपने को मंथली नहीं पूछा, अपने को पूछा है कि टोटल बताओ, मतलब एनुअली बताओ, ईयरली बताओ। ठीक है, इजी था, ज़्यादा मुश्किल नहीं था, है ना। बस मैनेजर की सैलरी निकालो, टोटल आपको पता है, सम यहाँ पर पता है बीस वर्कर का, जब एक ऐड हो जाता है इक्कीस वर्कर का आपको सम पता है, उसको माइनस करो, मैनेजर की सैलरी ऑटोमेटिकली मिल जाएगी आपको, है ना। और फिर जैसे मैनेजर की सैलरी मिल जाती है इंटू बारह करना पड़ेगा क्योंकि अपने को एनुअल बताना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, इसको बताइए। हेलो दीपांशु, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? एक क्लब है, हैज़ फिफ्टीन मैन है और ट्वेंटी फाइव वुमेन है, ठीक है, एक क्लब में। तो average age of the man जो है वो दस साल दे रखी है, एवरेज एज ऑफ वुमेन जो है बारह साल दे रखी है। What is the average age of the whole club, total का बता रहा है। बड़ा ईजी सा क्वेश्चन है। पहले मैन का निकाल लो सम, ठीक है, फिर वुमेन का निकाल लो, फिर दोनों को सॉरी फिर दोनों को क्या करो, प्लस कर लो, ठीक है। दोनों को क्या करना है, फिर प्लस करना है, ठीक है। पहले आप मैन का निकाल लो, फिर वुमेन का निकाल लो, दोनों को प्लस कर लो, होल क्लब का पता चल जाएगा। फिर टोटल आपको एवरेज उससे निकालना ही है। तो एक क्लब है फिफ्टीन मैन है, तो सम पता चल जाएगा मैन का, फिफ्टीन मैन का कितना है फिफ्टीन, और एवरेज कितना देखा मैन का दस साल, तो फिफ्टीन इंटू दस यानी कि एक डेढ़ सौ, वन फिफ्टी, ठीक है। और average age of the women का कितना है बारह, ठीक है, तो सम बारह, पच्चीस वुमेन का पता चल जाएगा यहाँ से, है ना, तो वो कितना आएगा पच्चीस इंटू बारह, तो इसको भी मल्टीप्लाई बारह पंजे साठ, छः और बारह दूनी चौबीस और छः तीस, तीन सौ यहाँ से पता चल जाएगा। ठीक है, टोटल का बताना है, टोटल इसमें ये ऐड कर दो, ये कितना हो जाएगा चार सौ पचास डिवाइडेड बाई होल क्लब का बताना है, तो पच्चीस मैन ये थे और आपके वुमेन कितनी थी, अच्छा पच्चीस और पंद्रह चालीस, तो ये वन पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, है ना, इलेवन पॉइंट समथिंग। तो चार एकम चार, दो चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, इलेवन पॉइंट टू फाइव आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इलेवन पॉइंट टू फाइव आ रहा है। ठीक है, सबको समझ में आ रहा है? चलिए आगे, चलिए चलिए इसको बताइए, इसका क्या आंसर आएगा इसको बताना। एवरेज एज ऑफ द बारह result is fifteen, average age of the first two, first two का फोर्टीन है, what is the average of the rest, rest का आपको बताना है। देखो टोटल आपके पास बारह रिजल्ट का दिया हुआ डेटा है ना, फर्स्ट टू का दिया हुआ है चौदह, रेस्ट का पूछा आपसे एवरेज कितना होगा, कितना आंसर आएगा बताओ। <clears throat> इजी है, बहुत इजी है तो, है ना, बहुत इजी है। देखो average of the age of the average of the बारह रिजल्ट इज फिफ्टीन, तो बारह इंटू पंद्रह हो जाएगा डायरेक्ट, यहाँ पे सम पता चल गया बराबर। Average of the first two का कितना हो जाएगा, फर्स्ट टू का आपको बारह चौदह इंटू दो हो जाएगा, प्लस दो तो थे टोटल आपके पास बारह थे, दो दस बचे होंगे, दस इंटू एक्स कर देते हैं, है ना, दस इंटू एक्स कर देते हैं, तो इसको कर लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह दूनी तीस, तीन पंद्रह कम पंद्रह और तीन अट्ठारह, और चौदह दूनी अट्ठाईस, दो सौ अस्सी, टू एट्टी, टू एट्टी में से एक सौ अस्सी गए तो यहाँ सौ बचेगा, सौ डिवाइडेड बाई दस करोगे तो दस ही आ जाएगा। अरे एक सेकेंड, कुछ गड़बड़ कर दिया आई थिंक। तो ये कितना हो गया, चौदह दूनी अट्ठाईस ना, ट्वेंटी एट हो गया।
चौदह दूनी अट्ठाईस हो जाएगा ये, है ना। ये दो और यहाँ सात पाँच एक, फिफ्टीन पॉइंट टू ना, सॉरी हाँ फिफ्टीन पॉइंट टू, ठीक है। चले आगे, चलो ये एरोप्लेन वाला है, इसको बताओ, ये एरोप्लेन वाला क्वेश्चन है, इसको बताना, इसको बताइए क्या आंसर इसका होगा। पहले ध्यान से देखो क्या पूछा है, क्या निकालना है, है ना, क्या क्या चीज़ें हम दे रखी है। एक एरोप्लेन है वो फ्लाइज कर रहा है along the four side of a square field, एक स्क्वायर फील्ड है उसके चारों साइड पे वो फ्लाई कर रहा है at a speed of the 200, 400, 600, 800 kilometre per hour की स्पीड से। Average speed of the plane in the flight around the field in the kilometre per hour में आपसे पूछी है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से वो फ्लाई कर रहा है, देखो, है ना, ये स्क्वायर फील्ड है, इसके ऊपर फ्लाई कर रहा है। सारे की सारी स्पीड्स आपके सामने अलग अलग है, है ना। एवरेज स्पीड बतानी है, तो एवरेज स्पीड होती क्या है, एवरेज स्पीड होती क्या है आपकी, total distance upon total time, यही तो होती है। स्पीड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट है, है ना। Average speed is the total distance upon total time, ठीक है। आ, सर गुस्सा है दीपू, आ, सर गुस्से गुस्सा है दीपू, हमसे ना बोल रहे सर, तुमसे इससे पूछ रहे, क्या लिख रहे हो पायश कुमारी, ठीक है। देखो अगर साइड में सबकी स्क्वायर है, क्योंकि सबकी एज साइड जो होगी वो सेम होगी। सपोज ये ए है, ये ए है, ये है, ये भी ए है, है ना, सबकी साइड क्या है, ए ए ए दे रखी है।
टोटल डिस्टेंस तो यहाँ से पता चल जाएगा, A plus A plus A plus A, है ना, टोटल हो गया फोर ए। तो फोर ए जो है आपका ये है total distance upon total time मान लेते हैं हम एक्स होगा बराबर। जब वो एक साइड पे चल रहा होगा तब देखो क्या होगा, जब वो एक साइड पे चल रहा होगा यानी कि ए पे कितने की स्पीड से चल रहा होगा, 200 की स्पीड से, है ना। तो यहाँ से टाइम कितना आ जाएगा, distance upon speed, distance upon speed time हो जाएगा। तो डिस्टेंस ये है, स्पीड आपने बता दी यहाँ पे 200, ये डिस्टेंस है, स्पीड आपने बता दी 400, डिस्टेंस है, स्पीड आपने बता दी 600, और उसके बाद 800 भी है, ए डिवाइडेड बाई 800। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। बस इसको सॉल्व कर लो, है ना। अब यहाँ से x की वैल्यू मिल जाएगी। तो पूछा क्या था आपसे, the average speed of the plane in the flight. ठीक है, यहाँ से सबकी वैल्यूज़ निकाल लो और आंसर कर दो मेरे को, क्योंकि ए से तो ए कैंसिल आउट हो जाएगा ना, यहाँ ए से तो ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो जो x की वैल्यू बचेगी वही आपका आंसर हो जाएगा, है ना। ये अगर हम देखेंगे यहाँ से 800, 600, 400 और 300, एलसीएम कितना आ जाएगा 1200, है ना। इसको कर ही देते हैं लोग, four A divided by X, ये कितना हो गया 1200, 600, ये 600 ए, ये 300, ये 200 और ये चौबीस, I think चौबीस आना चाहिए था, है ना। 800 भी तो दिया हुआ है, ठीक है, 800 भी दिया हुआ है, तो ये कितना आ जाएगा 1200 ए, ये कितना आ जाएगा छः, छः सौ ए प्लस ये कितना आ जाएगा यहाँ से चार छः चौबीस, छः चौक चौबीस, चार सौ ए, और ये कितना आ जाएगा तीन सौ ए। ठीक है, सबको प्लस कर लो, बारह और छः अट्ठारह, अट्ठारह और चार बाईस, और बाईस और तीन पच्चीस, सो ये कितना आ जाएगा फोर ए अपॉन एक्स बराबर पच्चीस सौ ए अपॉन चौबीस सौ। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी यहाँ पे, ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी वो बता दो, कितनी आ रही है, कितना आ रहा है, इसे सोल्व करके बताओ दो एक बार जल्दी से। एक्स की वैल्यू आठ तीन कितना आ रहा है बताइए गाइस, दीपांशु कितना आ रहा है इसको सॉल्व करके। ये 200 है, ये 12 होगा यार, क्या कर रहा हूँ मैं, है ना।
एक सेकेंड, ये तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी ना, तो ये कितना हो जाएगा बारह, बारह दूनी चौबीस, ये छः, बारह छः अट्ठारह। इसको बताना कितना आ रहा है सॉल्व करके, एक्स की वैल्यू, सॉरी ए, ए तो कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है सॉल्व करके, तीन सौ चौरासी, ठीक है, थ्री एटी फोर आएगी गाइस, ठीक है। इसको जस्ट कैलकुलेट कर लेना और कुछ नहीं है, ऐड करके डिवाइड करना है, ठीक है। <coughs> चलो इसको बताना, इसको बताना क्या आंसर आएगा। जस्ट एलसीएम लिया था साहू, यहाँ पे है average speed of a cyclist who cover the first second and third kilometre at is बीस, सोलह और बारह किलोमीटर पर आवर रेस्पेक्टिवली। आपको बताना है किलोमीटर पर आवर में एवरेज स्पीड क्या होगी साइकिलिस्ट की, ठीक है। वही जैसे मैंने बताया था एवरेज स्पीड निकालने का कॉन्सेप्ट, वो कर लो या तो फिर, है ना, कि total distance upon total time, ठीक है, इसको लगा दो, total distance upon total time कर दो, आंसर आपका सामने आ जाएगा। ठीक है। आ, कल मेरा सीजीएल एग्जाम था। अच्छा दीपांशु, कैसा गया CGL Deepanshu? Total distance cover करो डिवाइडेड बाय टोटल टाइम कर दो बस, है ना। अच्छा डिस्टेंस कैसे पता चलेगी, एक्स मान लो, टाइम कैसे पता चलेगा आपको कि क्योंकि स्पीड सबकी अलग अलग है, है ना, तो पहला डिवाइडेड बाय दूसरा डिवाइडेड बाय तीसरा, यहाँ से टाइम निकाल लो, है ना, क्योंकि डिस्टेंस होते टाइम होता क्या है, टाइम निकालना होगा तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर दो, है ना, डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर दो, तो डिस्टेंस आपके सामने है ऑलरेडी, स्पीड आपके सामने अलग अलग दे रखी है तीनों की तीनों।
अच्छा हुआ, अच्छा ठीक है, ठीक है, चलो नहीं होता तो इसको घर से कर लेना, आज मेरी थोड़ी तबीयत भी ख़राब है, ठीक है, तो इसको कर लेना। एक तो एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ और <clears throat> है ना, दिस वन दो और एक ये ले लो तीन, ठीक है, तीनों क्वेश्चन का आप आंसर कर देना। आ, या तो वो लगा लो फिर three x y z upon x y plus y z plus z x, उससे भी कर सकते हो, ठीक है। आर्ट्स विद सॉन्ग वो ट्रिकी है, ठीक है। और कोई कनेक्ट होना चाहता है अगर क्लासेस पे तो उसका बता देता हूँ मैं अब, है ना, कुछ लोग पूछते रहते हैं बीच बीच में, सर क्लासेस का बता दो, क्लासेस का। तो क्लासेस के लिए ज्वाइन करना चाहते हो अगर, तो आपको सर्च करना है अड्डा 24/7, फर्स्ट लिंक पे जाना है। ऑल कोर्सेज में जैसे आप जाते हो ना, गेट एंड इंजीनियरिंग पे क्लिक करते हो, तब जाके आपके सामने सारी क्लासेस ओपन हो जाती है। तो जिस भी क्लास में आप ज्वाइन करना चाहते हो, एंटर करना चाहते हो, तो उस क्लास में एंटर हो सकते हो आप, just click on that link, है ना। जैसे सपोज SSC JE है, फाउंडेशन कोर्स है, इस पर अगर क्लिक करना चाहते हो तो इस पर क्लिक कर दो, यहाँ पे आपको फाउंडेशन क्लासेस दिखाई दे जाएंगी सारी, है ना। जैसे टू पॉइंट ओ है ये सिविल इंजीनियरिंग का 2023 के लिए, है ना, ये सब 2023 के लिए है, टारगेटेड है, फाउंडेशन है, ठीक है। ज्वाइन कैसे करना है, जैसे टू पॉइंट ओ बैच है, इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो बाय नाउ पे जैसे आप क्लिक करते हो, फिर यहाँ कूपन कोड एंटर करना पड़ेगा आपको, और वो कूपन कोड कितना होगा, वाई पाँच सौ सोलह, ठीक है। अप्लाई जैसे आप करोगे तब जाके आपको यहाँ डिस्काउंट दिख जाता है, और आई थिंक आपको अब दिख भी रहा होगा, दिख रहा है सबको, नौ हज़ार छः सौ चौबीस रुपये का डिस्काउंट टू एट सेवन फोर में आप इनरोल कर जाओगे विद सेवेंटी सेवन परसेंट ऑफ के साथ, अगर कोई इनरोल करना चाहता है तब, ठीक है। <clears throat> ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और have a nice day guys, see you guys.